Advocate, barrister and lawyer, ये तीनों टर्म्स ही बहुत बारी interchangeably यूज़ होती हैं, बट इन तीनों में ही बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। So let us understand that what does these three terms means. So guys, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं Lawyer. अगर आपने एलएलबी की डिग्री ली है, चाहे वो थ्री इयर्स कोर्स से ली हो या फिर फाइव इयर्स कोर्स से ली हो, उस केस के अंदर जैसे ही आपको डिग्री मिलती है आप बन जाते हैं Lawyer. बट अगर आपको लिटिगेशन में जाना है, आपको प्रैक्टिस करनी है, तो उस केस के अंदर आपको ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन भी देना होता है और साथ के साथ खुद को बार में एनरोल भी कराना होता है। और जैसे ही आप खुद को एनरोल कराते हैं आप Lawyer से Advocate बन जाते हैं। और उसी के साथ ही अगर आपने जो अपनी लॉ की डिग्री है वो इंडिया से ना लेकर इंग्लैंड से ली है या फिर साउथ अफ्रीका से ली है, तो उस केस के अंदर आप Lawyer की जगह बनते हैं barrister. So I believe now you all are clear that what is the difference between lawyer, advocate and barrister.